तो दोस्तों हम लोग बात करते हैं अपने अगले टॉपिक पे जिसका नाम है Mesh topology. क्या नाम है दोस्तों? Mesh topology. इसको ध्यान से आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। इसका क्या नाम है? Mesh topology. Mesh topology में क्या होता है? Mesh topology का मतलब होता है, सीधी सी बात है कि Mesh मतलब होता है सबको मिला जुला के रखना, यानी सोशल। तो दोस्तों सीधा सा फंडा हमारे सामने आ रहा है कि जो Mesh topology होता है वो क्या होता है, यानी कि सारे कंप्यूटर एक दूसरे से अटैच्ड होने चाहिए। जैसे हम लोग दोस्तों बता दें आपको कि मान लीजिए कि हमारा एक रूम है, एक रूम में हमने क्या किया है, चार पांच कंप्यूटर को रख दिए हैं। तो हम क्या करेंगे, सारे वायर्स को एक दूसरे से कनेक्ट कर देंगे, यानी पहला से चौथा, पहला से दूसरा, तीसरा, चौथा, सबको कनेक्ट करेंगे। अगर सारे कंप्यूटर सारे कंप्यूटर से कनेक्ट होते हैं तो उसको हम लोग Mesh topology के नाम से जानते हैं दोस्तों। तो इसका हम छोटा सा एक स्ट्रक्चर बना देते हैं दोस्तों। देखिए कैसे बनाते हैं। ये है हमारा मान लीजिए एक सिस्टम, ठीक है, ये भी हमारा है एक सिस्टम, तीन हो गए, और यहाँ पे एक हो गया और यहाँ पे एक हो गया। हमारे क्या हो गए, पांच सिस्टम हमने बना दिया। अब क्या होगा कि जो हमारे ये सिस्टम बने हुए हैं ये क्या है, एक दूसरे से कनेक्ट है, लेकिन अभी भी ये Mesh topology का काम नहीं कर रहा है दोस्तों, ये हमारा Ring topology के तरीके से काम कर रहा है। Mesh topology कैसे काम करता है मैं आपको एकदम अच्छे तरीके से बताता हूं। ये देखिए हमारा ये हुआ, हमने इनको ऐसे कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब इनको मैंने यहां कनेक्ट किया, यहां कनेक्ट कर दिया, बाकी बचे ये तो इनको यहां कनेक्ट किया, और दोस्तों क्या कर रहे हैं हम, बचे ये हमारे तो इनको मैंने यहां कनेक्ट कर दिया, यहां कनेक्ट नहीं होंगे ये, ये क्या हो गया। अब देखिए जो हमारा ये बच रहा है, यानी कि मतलब क्या हुआ कि जो हमारा ये कंप्यूटर है ये सारे वायर से कनेक्ट ऑलरेडी हो चुका है दोस्तों, ठीक है। ये क्या है, यानी कि कोई ऐसा कंप्यूटर इसमें नहीं है जो क्या हो रहा है कि किसी ऐसे कंप्यूटर से कनेक्ट ना हो। देखिए ये देखने में तो Star के तरीके से लग रहा है, ध्यान समझिएगा हमारी बात को, ठीक है। ये Star के तरीके से हमारा लग रहा है, लेकिन ये Star topology में नहीं आता है, ये आता है किसमें, Mesh topology में, क्योंकि इसमें सारे के सारे कंप्यूटर से एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, यानी मतलब ये सोशल हो गया। यानी जैसे गांव के लोग होते हैं ना कि एक दूसरे सबसे कनेक्ट होते हैं, किसी से वो झगड़ा नहीं करते हैं, किसी से लड़ाई नहीं करते हैं, तो ये क्या होता है, सारे कंप्यूटर क्या होते हैं, सबसे कनेक्ट होते हैं। कोई किसी को प्रॉब्लम अगर होती है तो वो आसानी से क्या कर सकता है, एक दूसरे को डेटा ट्रांसफर कर सकता है।
एक दूसरे को डेटा ट्रांसफर आसानी से कर सकता है और अपने काम को आगे बहुत तेजी से बढ़ा सकता है। तो ये है हमारा Mesh topology है दोस्तों, ठीक है। अगर हम लोग इसका एडवांटेज देखें, अगर हम लोग इसका एडवांटेज देखें तो सबसे पहला एडवांटेज क्या हो जाएगा कि ऑल Computer कनेक्ट। देखिए हम अपनी लैंग्वेज में आप लोगों को बताते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को इसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो आप लोग हमें हम कमेंट कर सकते हैं। यह है हमारा ऑल Computer कनेक्ट, यानी एक दूसरे से सारा Computer हमारा कनेक्ट है, कोई ऐसा Computer नहीं है कि जो एक दूसरे से कनेक्ट ना हो। यानी मतलब ये हुआ कि जो हमारा इसका जो अगला एडवांटेज है वो क्या होता है कि, अ, easy to transfer data, transfer data यानी मतलब क्या हुआ कि अगर हमें इनसे और इनसे डेटा को ट्रांसफर करना है तो हम लोग आसानी से ट्रांसफर कर सकते हैं, क्योंकि हम एक ऑल Computer से जुड़े होते हैं, यानी हमारा जो, अ, जु-, जुड़ा होता है वो आसानी से क्या होता है, डेटा को हम लोग ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी इंडिपेंडेंटली हम लोग डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं। इसमें ना तो किसी हब से मतलब है, ना तो किसी Ring से मतलब है, ना तो दोस्तों किसी से कोई डिस्टर्बेंस है। हमें आपसे मतलब है, आपको हमसे मतलब, डायरेक्टली हमारा आपका काम हो गया, तो हमें दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है दोस्तों। यही होता है हमारा समाज, ठीक है। लेकिन इसका हम लोग एक डिसएडवांटेज भी देख लेते हैं, क्या होता है इसका एक डिसएडवांटेज होता है, वो दोस्तों होता है कि सबसे बड़ी बात है कि मान लीजिए हमारे सिर्फ पांच Computer लगे हुए हैं, तो देखिए हमने कितने वायर लगाए हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। यानी कि मतलब ये हुआ कि सिर्फ पांच Computer को जोड़ने के लिए हमें दस वायर लगाने पड़ गए। तो मतलब ये हुआ कि जो इसका केबल कॉस्ट है, यानी असेंबलिंग केबल कॉस्ट, यानी केबलिंग कॉस्ट जो है इसका वो जो है ज्यादा होगा, मोर केबल कॉस्ट। कैसे? क्योंकि अगर हमें पांच Computer जोड़ने के लिए अगर हम दस वायर का इस-, अ, इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, तो वो हमारा क्या हो गया कि केबल कॉस्ट इसकी ज्यादा होगी। तो यही है हमारा Mesh topology, जिसमें क्या होता है कि सारे Computer एक दूसरे से अटैच्ड होते हैं और हाँ सबके सब इजी टू ट्रांसफरेबल डेटा होते हैं, यानी कि हमें आपको ट्रांसफर करना, आपको हमको ट्रांसफर करना, दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है, आपका डेटा मेरे पास आया, मेरा डेटा आपके पास है, तो आसानी से हम लोग इंडिपेंडेंटली क्या करते हैं, डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये हमारा है एडवांटेज। और इसका जो डिसएडवांटेज है दोस्तों वो है कि केबलिंग ज्यादा होनी चाहिए। मतलब क्या होता है कि अगर हमारा एक Computer दो Computer अटैच्ड होता है, तो अगर हमारे पांच Computer में सिर्फ दस वायर यूज होने, तो हम जहां पे सौ और दो सौ Computer यूज करेंगे उसमें कितने वायर हो सकते हैं दोस्तों, इसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते हैं। तो इसके लिए, इसके लिए जो केबलिंग कॉस्ट होती है वो एक्स्ट्रा होती है दोस्तों, ठीक है। तो ये है हमारा Mesh topology. बाकी हाँ, हम लोग चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे जिसका नाम है Tree Topology दोस्तों। तो चलिए चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे बात करते हैं।